तो प्रधानमंत्री मोदी जो हैं वो क्या कर रहे हैं पाकिस्तान के साथ? पाकिस्तान के साथ प्रधानमंत्री मोदी क्या कर रहे हैं? मोदी सरकार क्या नीति अपनाए हुए है पाकिस्तान के साथ? कभी तो इस बारे में सोचते होंगे आप, कभी तो चर्चा सुनते होंगे आप। भारत में कुछ पुराने टाइप के डायनासोर टाइप के पॉलिटिशियन हैं, कुछ ऐसे राजनेता हैं जो डायनासोर के ज़माने के हैं। वो जो है वही घिसी पिटी बेकार सी बात करते रहते हैं, है ना? वो जो है वही घिसी पिटी बेकार की बात करते रहते हैं। वो कहते रहते हैं कि जो है पाकिस्तान के साथ अनइंटरप्टेड और अनइंटरप्टेबल डायलॉग की ज़रूरत है। वो ये कहते हैं कि भारत के पाकिस्तान को, भारत को पाकिस्तान के साथ जो है अनइंटरप्टेड और अनइंटरप्टेबल डायलॉग की ज़रूरत है। ये कहते रहते हैं वो। कोई मतलब नहीं है, एकदम बकवास है ये। और प्रधानमंत्री मोदी ने जो है बिल्कुल साबित कर दिखाया है मोदी सरकार ने कि जो है उनकी जो पाकिस्तान नीति है वो कहीं जो है ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड है, बहुत ज़्यादा जो है वो दूरगामी है और उसके नतीजे सामने आ रहे हैं। अगर आपने गौर नहीं किया हो तो उसके नतीजे सामने आ रहे हैं। उसके नतीजे ऐसे सामने आ रहे हैं कि पूरा जो समाज है पाकिस्तान का, पूरा जो समाज है पाकिस्तान का, उसमें बदलाव आ रहा है। पाकिस्तान के समाज में बदलाव आ रहा है, सेना की पकड़ छूटते जा रही है। सेना को अपने लिए, सेना जो है पाकिस्तानी सेना जिसके बारे में मशहूर था कि दुनिया भर में देशों के पास सेनाएँ होती हैं, लेकिन पाकिस्तान में सेना के पास देश है, है ना? वो पाकिस्तानी सेना जो है उसका जो है पकड़ अपनी अपनी देश से बिल्कुल छूटता जा रहा है और उसके उसके सामने कोई चारा नहीं है। अगर वो जगह नहीं देगा तो वो बिल्कुल ही अप्रासंगिक हो जाएगा और देश भी टूट जाएगा, है ना? तो प्रधानमंत्री मोदी जो हैं, उन्होंने जो रणनीति अपनाई है वो इतनी इतना बड़ा मास्टर स्ट्रोक है, इतना बड़ा मास्टर स्ट्रोक है कि लगातार जो है दिन ब दिन, हफ़्ते दर हफ़्ते, महीने दर महीने और साल दर साल जो है पाकिस्तान की जो जो पाकिस्तान का जो जो एक जो जो समाज है, जो वहाँ की सेना की जो पकड़ है, वो सब ढीली पड़ती जा रही है और समाज जो है वो उसको सोचना पड़ रहा है अपने बारे में और काफ़ी बड़ा परिवर्तन आ रहा है, आ चुका है, अगर आपने गौर नहीं किया हो तो, है ना? अब कैसे आ रहा है? 2014 के पहले होता यह था कि पाकिस्तान में जो है वो कट्टर लोग और पाकिस्तान में जो है वो सेना के समर्थित लोग, आईएसआई के समर्थित लोग जो हैं वो जो है अपने अपने तरीके से काम किया करते थे और उसके बाद में जो है जिसको मनोरंजन करना हो, जिसको जो है घूमना फिरना हो, जिसको जो है कहीं चाट पकौड़ी खाना हो, कुछ अयाशी करना हो, वो जो है उसको भारत भेज दिया जाता था कि जाओ भारत में जाओ, भाईचारा बताओ और यहाँ जाके मौज करो, है ना? आ, क्रिकेट के बहाने आ जाओ, पत्रकार के बहाने आ जाओ, शेरो शायरी के बहाने आ जाओ, फ़िल्मों के बहाने आ जाओ, जैसा आप जिसको आप जैसा लगे आप चले आओ यहाँ पर और यहाँ पे आके मज़े करो। तो जो जो एक समाज की ज़रूरत होती है है ना? समाज की जो ज़रूरत होती है, वो पूरा करने के लिए भारत को वो लोग अपना अड्डा बनाते थे और बाकी जो है अपने यहाँ से जो है पाकिस्तानी सेना जो है वो कहती थी कि हम लोग जो हैं, हम लोग ये हैं, हम लोग वो हैं, हम लोग तोप हैं, हम लोग बड़े तोप हैं, हम लोग जो है रॉकेट हैं, हम लोग लंबी दूरी तक मार करने वाले रॉकेट हैं और हम लोग दबने वाले नहीं हैं और कश्मीर तो लेके रहेंगे और ये करके रहेंगे, वो करके रहेंगे, है ना? तमाम सारी बातें चलती रहती थी। अब आम लोगों को भी शिकायत नहीं थी क्योंकि उनके काम तो पूरे हो रहे थे, है ना? व्यवस्था चाहे जैसी भी हो, लेकिन उनके काम तो पूरे हो रहे थे। अगर पाकिस्तानी सेना का शासन है तो है, उसमें समस्या क्या है? उनकी जरूरतें जो है वो भारत पूरी करता था। भारत जो है वो सार्क में उनके सुनता था, भारत में तमाम तरीके के जो है कॉम्प्रोमाइजेज जो है वो भारत ने किए हुए थे। लगातार बातचीत करते रहता था और वोट बैंक पॉलिटिक्स का जो मामला था वो तो जानते ही हैं, भारत में वोट बैंक पॉलिटिक्स कितनी ज़बरदस्त है। तो इस कारण से पाकिस्तान को पूरा आश्वासन था कि एक दो साल से ज़्यादा जो है वो भारत हमसे दूर नहीं रह सकता, भारत हमसे ज़्यादा दूर तक बात नहीं बात नहीं कर सकता, ऐसा हो नहीं सकता, है ना? भारत की अंदरूनी जो जो पॉलिटिक्स की मजबूरी है, उसके चलते उसको पाकिस्तान के साथ बना कर रखना पड़ेगा, पाकिस्तान के साथ बात करते रहना पड़ेगा और पाकिस्तान कुछ भी करके निकल सकता है। ये न ये जो है कहीं ना कहीं समझ बन रही थी और यहाँ के जो है मीडिया वाले भी जो है उनको लगता था कि भाई हम जो है पाकिस्तान के सबसे जो सबसे जो खूंखार जो आदमी है उसका हम अगर इंटरव्यू दिखाएँगे तो हमारा टीआरपी बढ़ के निकलेगा और हम जो है वो आ, हमारा जो है चैनल आगे निकल जाएगा, हमारा अखबार जो है वो आगे निकल जाएगा। तो इस तरह की बातें चलती थी। तो इस तरह से जो है राजनीति और मीडिया दो लोगों को जो है पाकिस्तान के साथ सामान्य रिश्तों से जो है काफ़ी फ़ायदा होता था। मीडिया वालों को कुछ नहीं करना है, किसी का भी एक इंटरव्यू लेके छाप दो, किसी का इंटरव्यू लेके दिखा दो टीवी में, उनका काम चल निकला और वो बड़े पत्रकार बन गए। और वो पत्रकार बन गए भारत पाकिस्तान के रिश्तों की समझ रखने वाले एक्सपर्ट बन गए, वो एक्सपर्ट पत्रकार बन गए या एक्सपर्ट एक्सपर्ट हो गए वो, है ना? वो डोमेन एक्सपर्ट बन गए मान के चलिए। और राजनीति राजनीति का मामला यह था कि पाकिस्तान के बारे में भाई दोनों तरफ़ तो लोग एक ही हैं और बीच में किसी ने लकीर खींच दी ऐसा बोल करके और राजनीति वाले को जो है चार वोट इधर, चार वोट उधर मिल जाएगा और उसका जो है राजनीति चलने लगेगा और वो प्रासंगिक रहेगा। अगर वो चुना नहीं भी जाता है, अगर वो हार भी जाता है तो भी मीडिया में आकर के मुँह फाड़ते रहेगा पाकिस्तान के पक्ष में, तो वो प्रासंगिक बना रहेगा। तो ये जो है चलता रहा दो चौदह के पहले। चौदह के बाद में जो है मोदी सरकार ने भी हाथ बढ़ाया कि भाई चलो आओ आओ हम बात करते हैं, कुछ हम व्यापार की बात करते हैं, हमको रास्ता दो, हम जो है मध्य एशिया और रूस तक जाना चाहते हैं। पाकिस्तान ने कहा कि कोई हमको ज़रूरत नहीं है, हम तो आपका शोषण करते हैं और हम आगे भी वही करते रहेंगे और इस बीच में जो है अपने देश में हम आतंकवाद को पनाह पनाह देंगे और आपके देश में जाकर के हमारे लोग जो है फ़िल्मों में काम करेंगे, मुशायरे का वो करेंगे, तो पैसा आपके यहाँ से लेंगे और जो है आ, काम हम अपना करेंगे। तो ये मामला चल रहा था तो मोदी सरकार ने कहा कि चलो ठीक है, करके दिखाओ। उसके बाद उन्होंने बातचीत बंद कर दी। अब जब बातचीत बंद कर दी, है ना, जब पाकिस्तान और भारत जो है वो बातचीत ही नहीं कर रहे हैं, भारत में जब कोई बातचीत बातचीत ही नहीं की है तो पाकिस्तानी सेना का जो है प्रासंगिकता खत्म होने लगी। उनको लगा कि भाई जब भारत कुछ बोलेगा ही नहीं, भारत से जब कोई बातचीत ही नहीं होगी तो हमारी मीडिया कितना दिन तक कश्मीर की बात कर सकती है। और हमारे लोग जो हैं, अगर उनको जो है वीज़ा रिजीम नहीं है, वीज़ा मतलब उनको नहीं मिल रहा है भारत जाने के लिए, और पश्चिमी देशों में भी जो है प्रतिक्रिया आ रही है कि भाई पाकिस्तानी जो है इनको नहीं बुलाना है, इनको रखना नहीं है अपने देश में। सऊदी अरब और यूएई भी जो है नाराज़ हो गए हैं, और ईरान से तो आपके मामले वैसे ही खराब हैं। तो सवाल ये उठता है कि फिर अब पाकिस्तानी जाएँगे कहाँ? पहले तो था कि भाई भारत आके अपना मन हल्का कर लेते थे, लेकिन अब वो जाएँगे कहाँ? तो अब जो है पाकिस्तानी सेना के सामने बड़ी समस्या ये हो गई है कि अब उनके पाकिस्तानी जो है पहले भारत में घूमते थे, पहले भारत की फ़िल्मों में काम करते थे, भारत के साथ क्रिकेट खेलते थे, भारत के साथ और भारत में बम भी फोड़ते थे। तो इससे उनका काम चल जाता था, उनका एजेंडा भी चल रहा है, वो अपने आप को मज़बूत भी दिखा रहे हैं और भारत के साथ जो है, भारत से जो है मलाई की टोकरी लेके भाग भी रहे हैं। अब जब मोदी सरकार ने, अब जब मोदी सरकार ने बातचीत बंद कर दी पाकिस्तान के साथ तो हुआ ये कि अब भाई हर चीज़ आपको पाकिस्तान को खुद ही करनी पड़ रही है, पैसे कहाँ से आएँगे उसके लिए दौड़ना पड़ रहा है है ना? लोगों को मनोरंजन चाहिए तो अपनी फ़िल्म इंडस्ट्री बनाओ, अपना वो चाहिए तो अपना टीवी इंडस्ट्री बनाओ, अपना टीवी इंडस्ट्री फ़िल्म इंडस्ट्री बनाओगे तो आपको जो है दुनिया भर के से तुलनात्मक होगा। दुनिया भर में अच्छा काम हो रहा है तो आपके यहाँ भी अच्छा काम होना चाहिए, तभी तो लोग देखेंगे। भाई आपके यहाँ भी जो है वो सीरियल और फ़िल्में उसी तरह पे बननी चाहिए। तो अब वहाँ पर भी जो है लव पर और प्यार पर जो है ढेरों सारे सीरियल बनने लगे हैं, है ना? पति पत्नी के रिश्तों पर ढेरों सारे सीरियल बनने लगे हैं। अब वो कब तक चल पाएगा देखते हैं, लेकिन फिर जो है फिर जैसे बाकी देशों में जो है वो दौर चला गया और फिर नंगेपन का दौर आया, तो क्या पता कल को पाकिस्तान में भी ऐसी फ़िल्में और सीरियल बनने लगे। और पाकिस्तान की सेना करेगी क्या? भैया भारत बात नहीं कर रहा है तो बात नहीं कर रहा है तो पाकिस्तान की सेना किस चीज़ को लेकर एजेंडा बनाएगी? अगर कोई मुझसे झगड़ा करेगा तब मैं कहूँगा कि भाई मेरे से झगड़ा करता है, मैं मैं पीड़ित पक्ष हूँ। अगर कोई झगड़ा ही नहीं कर रहा है मुझसे, है ना, कोई मुझसे बात ही नहीं कर रहा है, तो मैं यही कहूँगा कि मैं अकेला पड़ा हुआ हूँ, है ना? तो, तो मैं कहूँगा कि मुझसे कोई बात तो करे। अब तो बात यह हो गई है। तो इसी चक्कर में जो है अभी ये मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अभी कल मैंने देखा कि जो है कोई रूसी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं वो पहुँचे हुए हैं पाकिस्तान और रूस जो है इन दिनों काफ़ी जो है पाकिस्तान पर मेहरबान है और उनको अपने से जोड़ना चाह रहा है, है ना? तो वो कहते हैं कि हम जो है एक नॉर्थ साउथ कॉरिडोर बना रहे हैं, तो आप जुड़ जाइए उसमें। पाकिस्तान को कह रहे हैं कि हम लोग जो है एक नॉर्थ साउथ कॉरिडोर बना रहे हैं जो कि रूस से चलेगा और भारत तक पहुंचेगा। तो आप भी जुड़ जाइए उसमें। तो तो पाकिस्तान काफ़ी बल्ले बल्ले उचक रहा है कि भाई ये तो रूस हमको बुला, बुलावा दे रहा है, हमारे बिना काम चलना नहीं है है ना? फिर चीन जो है वो सीपेक बना रहा है वहाँ से तो वो भी बल्ले बल्ले भाई सब लोग मेरे को पूछ रहे हैं। अमेरिका भी जो है वो कभी कभार पूछ लेता है तो काफ़ी खुश होते हैं कि चलो हमको कोई तो पूछ रहा है, किसी हद तक तो बात कर रहा है। अब सवाल ये उठता है कि पाकिस्तानी सेना को या पाकिस्तान के जो एक्सपर्ट्स हैं सो कॉल्ड एक्सपर्ट्स उनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि अमेरिका, चीन और रूस तीनों अलग अलग खेमा हैं। तीनों अलग अलग खेमा हैं और तीनों के साथ बराबर के रिश्ते रखोगे तो कहीं के नहीं रहोगे, है ना? कहीं के नहीं रहोगे। और पाकिस्तान के साथ वही चल रहा है। पाकिस्तान में तो ये हालत है कि कोई आता नहीं है तो जो भी आया तो उसी को बड़ा बता के दिखा रहे हैं। तो इसीलिए जो है वो जो रूस की तरफ़ जो बात आ रही है, उसमें ये आ रहा है कि अभी तक जो है अमेरिका से इनके रिश्ते बहुत मज़बूत थे, इनके नेता वहीं जाते थे, इनके नेता वहाँ से पैसा उगाही करते थे। उसके बाद में इनका चीन से प्यार हुआ। चीन से प्यार हुआ तो चीन के कहते हैं कि भाई ये, ये सिक्योरिटी काउंसिल में जो है हमको चीन मदद करता है और भारत के भारत में भारत के खिलाफ जो है हमको मदद करता है, हमको सपोर्ट करता है और अपना घटिया सामान जो है सेना को इस्तेमाल करने वाला घटिया सामान जो है हमको बेचता है। तो इसके लिए वो काफ़ी शुक्रगुजार हैं। इसके अलावा जो है वो कर्ज में डूबा हुआ है चीन के। चीन ने जो है उल्टे सीधे कर्ज दिए, उससे कुछ भी लिखवा लिया पाकिस्तान से, उनको लगा कि भाई भारत के मुकाबले में हम खड़े हो जाएँगे, लेकिन और कर्जे में डूब गए, है ना? तो वो कर्जा अभी चुकाना है, वो कर्जा सामने अभी मुँह बाय खड़ा है। इसके इतर जो है ये दोनों महाशक्तियों ने जितना लूटना था लूटा, जो बर्बादी करनी थी करनी थी, अब रूस के पंजे पड़ गए हैं, रूस के पल्ले पड़ गए हैं। अब इनको जो है नया रूस और रूस के राष्ट्रपति पुतिन जो है वो उनको नया प्यार उनको मिला है पाकिस्तानियों को। अब वो कहते हैं कि नहीं नहीं, रूस से हमारे रिश्ते अच्छे होने चाहिए, रूस तो काफ़ी ताकतवर है, रूस ये है, रूस वो है है ना? जिस सोवियत संघ को तोड़ने में अमेरिका की मदद की थी पाकिस्तान ने, है ना, आज उसी रूस के प्रति जो है इनका प्यार जो है उमड़ रहा है और वहाँ से भी कुछ मिलना नहीं है इनको, वहाँ से भी कुछ मिलना नहीं है, क्योंकि जो बातचीत मैंने सुनी, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी वहाँ के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जो आए थे रूस के और जो पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे, वो दोनों जब बात कर रहे हैं तो बात यहाँ तक आ पहुँची, बात यहाँ तक आ पहुँची कि हम लोग पैसा दे करके सामान खरीदने की बात नहीं है, हम जो है वो सामान के बदले सामान खरीदेंगे, जो पुराने जमाने में चलता था। जब सिक्का और रुपया नहीं होता था तो उसको कहते थे अंग्रेज़ी में बार्टर सिस्टम, यानी कि मैं आपको आपको इतना गेहूँ दूँगा, आप मेरे को इतना चावल दे दो, यानी मैं आपको गेहूँ दूँगा, आप उसके बराबर का जो है हमको सब्ज़ी दे दो, है ना? तो वो जो है पुरातन जमाने का जो मामला है उसको जो है लेकर के जो है दोनों में बातचीत चल रही है कि हम लोग जो है पैसे के बदले नहीं, क्योंकि अमेरिका का डॉलर जो है वो प्रतिबंध लगा हुआ है, तो अमेरिका का डॉलर दे नहीं सकता और चीनी युआन जो है वो महँगा पड़ेगा, तो कैसे करें? तो इसलिए जो है वो ये बातचीत चल रही है कि हम भी सामान देंगे, आप भी सामान दीजिए और इस तरह से जो है हम लोग व्यापार करेंगे, है ना? इसका एक फायदा ये भी है रूस को और भारत को कि भाई जो है पाकिस्तान चलता भी रहेगा लेकिन उसके सेना को जो है पैसे नहीं मिलेंगे। भाई आपके पास अगर जो है गेहूँ के बदले चावल ले लिया तो चावल तो आप खपाओगे ही ना, कहीं तो बेचो, उसको मार्केट में लाओगे, बेचोगे या तो फिर इधर अपना लोगों में बांट दोगे, वो चावल खाएँगे, है ना? या दारू बनाओगे उसका, चावल का दारू बनता होगा और चावल का दारू बनाओगे। तो पाकिस्तानी सेना को पैसे हाथ नहीं लगेंगे और व्यापार चलता रहेगा। और भारत को फ़ायदा यह है कि अमेरिका और चीन के बाद जो है अब रूस के पंजे में पड़ करके पाकिस्तान जो है और ज़्यादा निर्भर हो जाएगा और ज़्यादा जो है छितरा जाएगा, है ना? तो कहने का मतलब ये होता है कि आज के दिन में जो है पाकिस्तानी समाज में, पाकिस्तानी, पाकिस्तान के समाज में जो है आप देखेंगे तो यूट्यूब पर जो है वो बराबर भारत का कंटेंट देखते रहते हैं, है ना? भारत का कंटेंट देखते रहते हैं और इसके इतर जो है वो भारत के शहरों का, भारत का डेवलपमेंट, भारत का मेट्रो ट्रेन, भारत का जो है नाव जहाज़, भारत का पुल, भारत का सड़क, भारत का जो है ये निवेश, भारत में ये नेता ये बोल रहा है, भारत में वो नेता वो बोल रहा है, इसमें लगे हुए हैं। अब लोगों को लगाए रखना है, पाकिस्तानी सेना करेगी क्या, है ना? उनको मालूम है कि भाई भारत का इन्फ्लुएंस जो है उनके उनके समाज में बढ़ते जा रहा है, लेकिन पाकिस्तानी सेना करेगी क्या, जो कि भारत से बातचीत तो हो नहीं रही है, पैसे कहीं से आ नहीं रहे हैं, कोई उधार देने को तैयार नहीं है, कर्ज में डूबे हुए हैं। तो अब करेंगे क्या? अपने लोगों को अगर नहीं लगाए रखेंगे कहीं पर तो वहाँ पर जो है लोग सड़कों पर निकल आएँगे और पाकिस्तानी सेना का तख्ता पलट हो जाएगा। पहली बार जो है नागरिक सत्ता का नहीं बल्कि सेना का जो है तख्ता पलट हो जाएगा, है ना? इतनी, इतना बड़ा खतरा उनके सामने है, तो इसलिए वो मजबूर हैं, वो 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 अपने लोगों को जो है भारतीय कंटेंट देखने देखने देने को मजबूर हैं। इसके इतर जो है अपने यहाँ भी जो है समाज में उनको ढिलाई देनी पड़ी है, क्योंकि अब जो है वहाँ पर फ़िल्में और सीरियल बनाने की मजबूरी हो गई है। फ़िल्में और सीरियल बनाने की मजबूरी हो गई, क्योंकि जो भारतीय, भारत में जो फ़िल्में बन रही हैं वो बड़ी विचारधारा, विचारधारात्मक फ़िल्में हैं। अब हैदराबाद में फ़िल्म बन रही है रजाकार, है ना? कोई फ़िल्म बन रही है वो जो है वो ऋतिक रोशन की फ़िल्म आई थी फाइटर, ऐसा कोई फ़िल्म आई थी, है ना, जिसमें कि वो बता रहे थे कि पाकिस्तान पे हमला कर दिया और ऐसा कर दिया वैसा कर दिया। तो वैसी फ़िल्में बन रही हैं, तो वैसी फ़िल्मों को अपने यहाँ कैसे दिखाएगा पाकिस्तानी सेना? तो अब उनकी मजबूरी हो गई है कि अब अपने लोगों को अपने यहाँ पे जो है हीरो हीरोइन को जो है साथ में लाना पड़ रहा है, कैमरा भी ढूंढना पड़ रहा है और कह रहे हैं कि भाई अपना मनोरंजन उद्योग खड़ा करो, अपना मनोरंजन उद्योग बनाओ, वहाँ पे फ़िल्में सीरियल लिखो। तो समाज में कहीं ना कहीं ढीलापन आ रहा है, समाज में कहीं ना कहीं उदारवाद जो है फैल रहा है, है ना? तो समाज में, पाकिस्तानी समाज में जो लोग भी जो है उदारवाद चाहते थे उनको शुक्रिया अदा करना चाहिए, उनको thank you बोलना चाहिए प्रधानमंत्री मोदी को। ये मोदी सरकार की नीति है, सोची समझी नीति है, जयशंकर साहब की, अजीत डोभाल साहब की नीति है, इसके चलते जो है पाकिस्तान एक नॉर्मल स्टेट बनने की कोशिश कर रहा है पहली बार, पाकिस्तानी सेना के पकड़ से छूटने की कोशिश कर रहा है। आज जो है जितना आज जो है वहाँ की पॉलिटिक्स में जान है, जितना आज जो है इमरान खान और नवाज़ शरीफ और जरदारी जो है आपस में भिड़ रहे हैं और हर एक हर एक कोई जो है अपना अपना दमखम दिखा रहा है और पाकिस्तानी सेना जो है वो बीच बचाव करने की कोशिश कर रही है। तो पाकिस्तान में जो है उदारवाद और पाकिस्तान में जो है एक नॉर्मल स्टेट बनाने के पीछे जो है इसमें नरेंद्र मोदी की बहुत बड़ी रणनीति है, इसको आपको मानना चाहिए, इसको आपको देखना चाहिए। इसके बारे में बहुत कम बात हो रही है, इसके बारे में लोगों ने ध्यान नहीं दिया है, लेकिन जो पुराने जो बेकार और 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 बेकार टाइप के जो राजनेता हैं, जो कि ये कहते रहे हैं कि अनइंटरप्टेड और अनइंटरप्टेबल डायलॉग की जो है ज़रूरत है और पाकिस्तान के साथ रिश्ते बहाल होने चाहिए और पाकिस्तान ये, पाकिस्तान वो, उनके, उन, उनसे जो है सिर्फ़ और सिर्फ़ भारत को नुकसान हुआ और पाकिस्तान के समाज को भी नुकसान हुआ उससे। लेकिन जो मोदी सरकार की नीति है है ना, चौदह से लेके चौबीस, दस साल के अंदर जो है आप देख लीजिए कितना बड़ा परिवर्तन आया है, कितना बड़ा परिवर्तन आया है। आज जो है, आज जो है पाकिस्तान जो है वो ब्रिक्स में मेंबरशिप के लिए अप्लाई कर रहा है। एससीओ में वो बड़ा उत्साहित हो गया है कि हमको एससीओ का जो है मीटिंग अपने यहाँ रखना है और हमको एससीओ में पार्टिसिपेट करना है और हमको एससीओ में जो है हमको बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना है। ये सब ट्रेड एंड कनेक्टिविटी के प्लेटफॉर्म्स हैं। एससीओ और ब्रिक्स जो हैं ये ट्रेड और कनेक्टिविटी के प्लेटफॉर्म्स हैं। तो अब पाकिस्तानी सेना की पकड़ छूट रही है पाकिस्तानी समाज से। पाकिस्तान के जो एक्सपर्ट्स हैं वो आके बोल रहे हैं कि एससीओ और ब्रिक्स में हमको शामिल होना है, हमको आगे बढ़ना है उसमें, ताकि हमारे समाज में जो है वो जो है हमारा जो है व्यापार बढ़े और हमारा जो है मिडिल क्लास ग्रो करे और उसमें कंजम्पशन होगा तो बाहर के लोग जो है हमारे यहाँ पैसा लगाएँगे। जब मिडिल क्लास ग्रो कर जाएगा तो फिर पाकिस्तानी सेना कहीं की नहीं रहेगी। जिस भी देश में मिडिल क्लास ग्रो कर जाता है वहाँ पर सेना और कट्टरपंथी लोगों के लिए बहुत मुश्किल होती है, है ना? तो पाकिस्तानी सेना के लिए बहुत मुश्किल होगी, वो कंट्रोल नहीं कर पाएँगे, है ना? तो ये जो है माने कि इसको कहते हैं बिना कुछ बोले जो है दूर से ही जो है माने दूर से इतना बड़ा खेला जो है भारतीय भारत सरकार की नीति जो है इतना बेहतरीन तरीके से काम कर रही है। और पाकिस्तानी सेना, पाकिस्तान का जो आज समाज है वहाँ पे फ़िल्में और वहाँ पर सेलिब्रिटी और वहाँ पर भी जो है बिल्कुल जैसे हॉलीवुड और बॉलीवुड में होता है कि वहाँ के हीरो हीरोइन के जो है डायलॉग्स और वहाँ के हीरो हीरोइन के जो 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 छोटे छोटे शॉर्ट्स बना करके जो वीडियो में वायरल किए जाते हैं, बिल्कुल वही चल रहा है वहाँ पर, है ना? बिल्कुल वही चल रहा है और वो बिल्कुल उसके सिवा कोई चारा नहीं है उनके पास। और पाकिस्तानी सेना नहीं चाहते होगी कि उनके अपने देश में जो है फ़िल्म और मनोरंजन उद्योग पनपे, लेकिन कोई मजबूरी है, अब क्या करेंगे, उनके सामने कोई चारा नहीं बचा है। अब वो जो है रूस और चीन के सामने नतमस्तक होने को और अमेरिका के सामने नतमस्तक होने को मजबूर हैं, क्योंकि भारत बात नहीं कर रहा है, भारत से कहीं कोई कहीं कोई रियायत नहीं मिल रही है। इसलिए जो है वो हर जगह से कर्जे लेने के लिए, हर जगह से जो है जहाँ जितनी जहाँ जितनी छूट मिल सकती है उसमें वो काम करने को तैयार हैं। और बात जो है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में अगर आप देखेंगे, बात जो है चल रही है प्राइवेटाइजेशन की। वो कह रहे हैं कि जो है ये बड़े बड़े जो सरकारी संस्थान है जहाँ पर कि पॉलिटिशियंस अपने लोगों को काम काम पे लगा देते हैं, अपने लोगों को नौकरियाँ दे देते हैं वहाँ पर, है ना, इन सबको जो है प्राइवेटाइज करने की ज़रूरत है, जिससे कि जो है वहाँ पर एफिशिएंसी बने और जो है वहाँ पर जो है कंज्यूमर बेस जो है वो बने और मार्केटिंग हो और जो है एक एक आम जो खरीद फरोख्त वाला जो समाज होता है, वैसा समाज बनने की ओर वो सोच रहे हैं, इसके बारे में डिबेट कर रहे हैं। तो ये सब कुछ जो है सिर्फ़ इसीलिए है क्योंकि भारत से जो है उनको समर्थन नहीं मिल रहा है। तो ये मोदी सरकार की वाहवाही होनी चाहिए। अगर पाकिस्तान एक नॉर्मल स्टेट बन जाता है, अगर पाकिस्तान टूट भी जाता है है ना, पाकिस्तान के टूटने का और पाकिस्तान के नॉर्मल स्टेट बनने का, दोनों दोनों में जो भी स्थिति सामने आएगी, उसके लिए आपको मोदी सरकार को ही धन्यवाद देना होगा, मोदी सरकार को ही आपको वाहवाही करनी होगी। इस बात को ध्यान में रखिए। इसके बारे में मेरे ख्याल से बहुत कम लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं, इसके बारे में बहुत कम लोगों ने नोटिस किया होगा, इसीलिए मुझे लगा कि इस पर जो है डिटेल जो वीडियो है मुझे बनाना चाहिए, है ना। जो कुछ बातें मेरे ध्यान में थी उनको उनको लेकर के जो है मैंने ये वीडियो बनाने का प्रयास किया। तो जो है और भी बातें ध्यान में आएँगी तो मैं अलग से वीडियो और बनाऊँगा।